ओके, तो देखो इस क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है कि अगर एक्सटर्नल फोर्स सिस्टम में कैसा है, ज़ीरो है, if the external force acting on a system have zero resultant, मतलब जो भी अगर लग रहे हैं तो भी उन सभी का जो भी एक्सटर्नल फोर्सेस लग रहे हैं उनका resultant ज़ीरो है, या फिर कोई एक्सटर्नल फोर्स लग ही नहीं रहा है। In both the cases centre of mass के बारे में कमेंट करना है अपने को कि वो एक्सेलरेट कर रहा है कि नहीं कर रहा है, मूव कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ये सारी चीज़ें। तो सबसे पहले बात तो ये देखो भैया कि एफ नेट ज़ीरो है। एफ नेट ज़ीरो होने का मतलब होता है जो मोमेंटम ऑफ द सिस्टम है वो क्या होएगा, कांस्टेंट होएगा। ठीक है, ये तो भाई पता होना चाहिए, बिल्कुल centre of mass का बेसिक सही है। ठीक है, अगर सिस्टम पे एफ नेट ज़ीरो है तो सिस्टम का मोमेंटम क्या होता है, कांस्टेंट होता है। अब सिस्टम का मोमेंटम लिखने का तरीका क्या होता है, mass of the system into velocity of centre of mass. ठीक है, पूरे सिस्टम का mass into centre of mass की वेलोसिटी। अब यहाँ पर भाई मास ऑफ द सिस्टम तो ऑब्वियसली कांस्टेंट ही रहेगा, है ना। अब ये भी कांस्टेंट है और ये राइट साइड में भी कांस्टेंट ही है, तो ऑब्वियसली इस टर्म को भी क्या रहना पड़ेगा, कांस्टेंट रहना पड़ेगा। यानी कि एफ नेट से मैं ये कंक्लूड कर सकता हूँ कि वेलोसिटी, मतलब F net is equal to zero से मैं ये कंक्लूड कर सकता हूँ कि जो velocity of centre of mass है वो क्या रहेगी, कांस्टेंट रहेगी। ठीक है, तो कांस्टेंट का मतलब ये तो नहीं होता कि ज़ीरो होती है, ऐसा तो कुछ होता नहीं है, है ना। तो वेलोसिटी या तो centre of mass constant velocity से मूव करता रहेगा या फिर वो रेस्ट पे रहेगा, दोनों केस पॉसिबल है। तो मे मूव वाली बात बिल्कुल सही है। मस्ट नॉट मूव मतलब वो रेस्ट की बात कर रहा है कि रेस्ट पे होना ही होना चाहिए, जबकि ऐसा नहीं है, कांस्टेंट वेलोसिटी से वो मूव कर सकता है। तो ये ए ऑप्शन गलत हो गया। मस्ट नॉट एक्सेलरेट, ये बात बिल्कुल सही हो गई। क्यों? क्योंकि भैया अगर centre of mass की वेलोसिटी कांस्टेंट है तो एक्सेलरेशन तो ज़ीरो होगा ही होगा ना, है ना। तो मस्ट नॉट एक्सेलरेट बिल्कुल सही बात हो गई। मे एक्सेलरेट वाली बात गलत हो गई, क्योंकि हो ही नहीं सकता एक्सेलरेशन, क्योंकि वेलोसिटी कांस्टेंट है। तो बी और सी इसका करेक्ट आंसर है। Okay, thank you.